पिछले पांच सालों में Indian Banks 10 Lakh Crore रुपए के करीब के लोन या कहें NPA Write Off कर चुके हैं और पिछले 10 साल का आंकड़ा देखें तो अपने NPA कम करने के लिए भारतीय बैंकों ने तेरह लाख बाईस हजार तीन सौ नौ करोड़ रुपए के लोन Write Off किए हैं। यानी बैंकों ने लोन बांटे और लोन रिकवर ना होने पर अपनी बैलेंस शीट को दुरुस्त करने के लिए इतने लाख करोड़ रुपयों को Write Off कर दिया गया, यानी बैंकों का इतना पैसा डूब गया। वैसे ये वाली खबर कोई नई नहीं है। नई खबर ये है कि हाल ही में Indian Express अखबार ने RBI से इस बारे में RTI के जरिए डेटा मांगा, जिससे काफी कुछ चीजें साफ हुई हैं। तो चलिए आज हम बात करेंगे उन्हीं फाइंडिंग्स के बारे में जो RTI रिप्लाई में Indian Express अखबार को मिली हैं। नमस्कार, मैं हूं Bhupinder Soni और आप देख रहे हैं Uncut. NPA से जुड़ा डेटा समझने से पहले आपका ये जानना जरूरी है कि बैंकों द्वारा दिया गया लोन आखिर NPA यानी Non Performing Asset कैसे बनता है और फिर कैसे बैंक NPA में अटके अपने पैसे को डूबा हुआ मानकर Write Off कर देते हैं। आसान भाषा में बात करें तो इसका जवाब सीधा सा है। जब भी बैंक किसी को लोन देता है तो वो लोन बैंक का एसेट बन जाता है, लेकिन अगर लोन लेने वाला शख्स या कंपनी लोन के प्रिंसिपल या इंटरेस्ट का भुगतान 90 दिन में नहीं करते हैं तो वो लोन NPA बन जाता है। फिर उस लोन की उगाही की कोशिशें शुरू होती हैं और एक आम प्रैक्टिस के तहत बैंक 4 साल तक उस लोन की उगाही करने की कोशिश करते हैं और अगर फिर भी लोन का पैसा कस्टमर नहीं देता है तो बैंक अपनी बैलेंस शीट को दुरुस्त करने के लिए उस लोन के पैसे को बट्टे खाते में डाल देते हैं, यानी Write Off कर देते हैं। अब ये जो लोन Write Off किया गया है ये बैंक की बैलेंस शीट के एसेट साइड से निकलकर लॉस में दिखना शुरू हो जाता है, ताकि बैंकों की सही आर्थिक स्थिति बैलेंस शीट में रिफ्लेक्ट करे। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अगर बैंक ने इस पैसे को डूबा हुआ मान लिया तो इसकी उगाही नहीं की जाएगी। बैंक तब भी इस पैसे की उगाही जारी रखता है। अब ये तो हुई प्रोसेस की बात। अब लगे हाथ RTI से मिले डेटा पर भी बात कर लेते हैं। पिछले 5 सालों में बैंकों ने दस लाख नौ हजार पाँच सौ दस करोड़ रुपए के लोन Write Off किए ताकि NPAs में कमी लाई जा सके। इसमें से बड़े-बड़े पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने सात लाख चौंतीस हजार सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए के लोन Write Off किए। SBI की ही बात करें तो पिछले 5 सालों में SBI ने लगभग 2 Lakh Crore रुपए के लोन को डूबा हुआ मान लिया। वहीं PNB ने सड़सठ हजार दो सौ चौदह करोड़ रुपए Write Off किए और बैंक ऑफ बड़ौदा ने छियासठ हजार सात सौ ग्यारह करोड़ रुपए के लोन को डूबा हुआ मान लिया। अगर प्राइवेट बैंकों की बात करें तो सबसे ज्यादा ICICI Bank ने पचास हजार पाँच करोड़ रुपए के लोन को Write Off कर दिया है। अब जैसा कि हमने पहले आपको बताया कि डूबे हुए पैसे का मतलब ये नहीं है कि बैंक इसको रिकवर करना बंद कर देते हैं। आरटीआई में RBI द्वारा दिए गए डेटा में ये साफ बताया गया है कि पिछले पांच सालों में बैंकों ने एक लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए के करीब डूबे हुए पैसे को रिकवर किया है। डेटा में ये भी साफ है कि पिछले पांच सालों में किस किस साल में कितना कितना पैसा रिकवर किया गया है। इस लिस्ट के मुताबिक साल 2021-22 में भारतीय बैंकों ने सबसे ज्यादा तैंतीस हजार पाँच सौ चौंतीस करोड़ रुपए डूबे हुए लोन से रिकवर किए। वहीं किस किस साल में बैंकों ने कितने लोन को Write Off किया उसका डेटा भी आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें साफ पता चलता है कि पिछले पांच सालों में ही बैंकों ने सबसे ज्यादा पैसे को डूबा हुआ मान लिया। हालांकि RBI ने इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी है कि किन-किन लोगों या कर्ज धारकों का सबसे ज्यादा लोन Write Off किया गया है। RBI का कहना है कि बैंकों द्वारा उन्हें कोई भी ऐसी जानकारी मुहैया नहीं करवाई गई, यानी RBI के डेटा में यह साफ नहीं है कि विजय माल्या, मेहुल चौकसी या एबीजी शिपयार्ड जैसे बड़े-बड़े डिफॉल्टर्स का कितना लोन बैंकों द्वारा Write Off किया गया है। तो ये है बैंकों के डूबे हुए लोन की पूरी कहानी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जानकारी से भरे ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Uncut.